इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Dubinor टैबलेट एक कॉम्बिनेशन दवा जिसका इस्तेमाल न्यूरोपैथिक दर्द के इलाज के लिए किया जाता है। यह तंत्रिका कोशिकाओं की कैल्शियम चैनल गतिविधि को नियंत्रित करके दर्द को कम करता है। यह मस्तिष्क में उन केमिकल मैसेंजर के स्तर को भी बढ़ाता है जो मूड को नियंत्रित करने और तंत्रिका तंतुओं की रक्षा करने में मदद करते हैं। Dubinor टैबलेट भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। हालांकि इसे हर दिन एक तय समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है। इस दवा को डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार ही लें। अगर आप इस दवा की कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए उसे ले लें। चाहे आप बेहतर महसूस करें तो भी इलाज का पूरा कोर्स खत्म करें। ये आवश्यक है कि इस दवा को अचानक से लेना बंद न किया जाए क्योंकि इससे आपके लक्षण और भी गंभीर हो सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में कब्ज, वजन बढ़ना, हृदय गति बढ़ना और मुंह में सूखापन शामिल हैं। इससे चक्कर और नींद आने की समस्या हो सकती है, इसलिए गाड़ी चलाना या ऐसा कोई काम न करें जिसमें बहुत ध्यान या एकाग्रता की ज़रूरत हो। जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आप पर कैसा असर डालती है। इस दवा से वज़न बढ़ सकता है और इसे नियंत्रित करने के लिए आपको एक संतुलित डाइट लेनी चाहिए और नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए। अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदलाव आता है, नया या बिगड़ता अवसाद या आत्महत्या के विचार विकसित होते हों तो आपको अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर से संबंधित कोई बीमारी है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप गर्भवती है, प्रेगनेंसी प्लान कर रही है या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।